किसान के लिए लगबग तीन लाख रुपे उसका स्टार्टिंग में खर्चाता है रहबेट्स प्लस केजिज यह से केज बने होते हैं फिडर बॉक्स होते हैं सर कुछ वाटर स्निपल लगी होती है उसके अलावा किसान का कोई ज्यादा खर्च नहीं आता लाख रुपे उसके सैड के ओपर खर्चाता है लाख से लाख वीश जार के आसपास लगबग चार सड अर्यमाल जो है हर 25 जन में उसको श्ड़े तीं सो बच्चा वो निकलती है रहमारी एवरेज के साब से एक फिमेल से लगबग पांच बसको की एेवरेज निकलती है इंटो सेवंटी करते हैं तो लगबग सदे तीं सो बदि उसका निकलता है च का सभान bouleender नः को न सिंसो हर 45 जनमे उसका जो प्रोडक्शन त्यार होता है एक लाग चालिस हजार के असपास का सेल करता है हम उसमें लगबग 50 टू 60 परसेंट एक्सपेंस उसका मानते हैं जिस लाइक कि वो दाना खिलाता है या कोई मैडेसंस है या उसमें से कुछ मोटेलिटी हो जाती है या फिर उसको हमारे पास छोड़ के जाने का ट्रांस्पोर्टिंग लगता है उसको जो हम एवरेज निकाल के देते हैं किसान को लगबग 25-30,000 का महीने का एक एवरेज हम निकाल के देते हैं कि डेफिनेट उसको प्रोफिट आता है क्या होता है कि जैसे ये पूरा हमारा फिमेल का रहता है पूरा लाइन इधर में सर मेल का रहता है सूरज निकलने से पहले हम अच्छा टाइम बानते हैं क्रोसिंग के लिए, जैसे कि ये फीमेल जो होता है, तो फीमेल को उठा के हमें मेल के डौर में हमें डालना पढ़ता है, मैं थोड़ा प्रैक्टिकली दिखा भी देता हूं आपको, जिस ताइक ये फिमेल होता है तो हमें मेल के दोर में इसको डालना पड़ता है सर क्रोशिंग के लिए जो बच्चे देने का जो टाइम जो होता है अठाइस से बटीस दिन का टाइम रहता है सर बच्चे देने का फिमेल का रेबिट के फीड में देखिए हराचारा जैसे होता है एक टाइम तो हम हराचारा डालते हैं सभी रेबिट्स को जैसे की बर्सीम हो गया जीज का हो गया सेकेंड एक एजूलूशन करके गरास आता है रेबिट के लिए वो काफी अच्छा और प्रोटिन्स वाला मलब हराचार हम बोलते हैं उसको गाने में जैसने नॉर्मल दाना होता है तो घर परिंक्र हो जाता है कि जैसे मक्का हो गया बढाते हैं स्व raft in kaka Cal हो गया अकना गेहों का चोकर हो जाता है जाव हो जाता है तो ये इन राइस पोली सज जैसे हो गया फेक के लिए ये सब चिजे हम मिलाते और दाने में डालते हैं इसका एक तो कोश्टिंग वाइज किसान को अच्छा रहता है कि बीसक रूपे के जिगे अंदर में यह सब आ जाता है एक तो हम मेट के लिए भी इसको सेल कर सेहें पलस जशेल गवर्मेट के लिए भी फिकल्मीट को सप्लाई करते हैं जितने अपनाव ऐंवाते हैं उनमें दौई ओक लिए हम इसको ब 시दARK इसका जो मेट जो होता है इसके अंदर केस्ट्रोल जो है वो 0% होता है जैसे पॉल्ट्री को भी हम कमपेरिजन करते हैं इस बिजनस के साथ उसमें 64 डीजी जो होती हैं रैबट फार्मिंग के अंदर कोई ऐसी बेमारी नहीं है पलस जो फैट है रैबट मेट के अंदर कोई फैट नहीं है जो हार्ट पेशेंट है उसके लिए मेट इसका काफी अच्छा माना गया है सब देखिए दोनों चीज मैंने इसमें देखी है कंप्यूटर एजुकेशन में और फार्मिंग में भी प्लस प्रोफिटेवल भी मेरेको ये बिज्नेस उससे कई जादा अच्छा लगा मैं रैबट फार्मिंग से बहुत अच्छा प्रोचरा WOR किया हूँ मैंने जमीन भी अपना परचेज किया है कुछ गाड़ी भी मैंने जोड़ा है सहर में मैंने मकान भी लिया है तो एक दो चीजे मैंने बहुत अच्छी मलब रैबिट फार्मिंग से किया है